हेलो एवरीवन, इस वीडियो में मैं कुछ Functions के बारे में बताऊंगा आपको और उन फंक्शन का graph किस तरह का है और किस तरह का नेचर है फंक्शन का, उसके बारे में हम बात करेंगे। बट सबसे पहले यहाँ पर हमने फंक्शन पढ़ा है कि फंक्शन क्या होता है, बट फंक्शन को एक graph के पर्सपेक्टिव में एक बार पढ़ लेते हैं, थोड़ा सा एक तरह का रिवीजन कर लेते हैं कि ये फंक्शन जो है हमें किस तरह से graph प्रोवाइड करता है और किस तरह से फंक्शन जो हमारा रिलेशन से थोड़ा डिफरेंट है। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि फंक्शन को हम कुछ इस तरह से डिस्क्राइब करते हैं, F such that function is defined from X to Y. क्या होता है इसमें कि जो एक्स है हमारा, इसको हम बोलते हैं DOMAIN, और जो हमारा वाई है इसको हम बोलते हैं कोडोमेन। ठीक है, यहाँ पर आप देखेंगे कि फंक्शन को हम कुछ इस तरह से लिखते हैं, F is equal Y is equal to F X, और यहाँ पर कोई भी फंक्शन हम लिखते हैं जो कि एक्स का फंक्शन होता है। तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं कि DOMAIN से हम वैल्यूज़ लेते हैं, जो एक्स बिलोंग करता है वो उसके DOMAIN से बिलोंग करता है, जो कि यहाँ पर कैपिटल एक्स है, सेट एक्स है, और जो हमें पॉसिबल वैल्यूज़ मिलती हैं वो पॉसिबल वैल्यूज़ हमें किस में से मिलती हैं, वो वैल्यूज़ में किसका एलिमेंट होती हैं, सेट वाई का, जिसको हम कोडोमेन बोलते हैं। ठीक है, अब आप ये ध्यान दें यहाँ पर कि एक फंक्शन जो है, यहाँ पर फंक्शन क्या है, फंक्शन एक तरह का रूल है। ठीक है, फंक्शन एक तरह का रूल है जो एक सेट के एलिमेंट को, जैसे एक सेट है यहाँ पर सेट एक्स है हमारा और एक सेट वाई है, तो वाई के जितने भी एलिमेंट होंगे, वाई के जितने भी एलिमेंट हैं, यहाँ पर मान लेते हैं A one, A two, A three, यहाँ पर तीन एलिमेंट हैं और वाई है, वाई के एलिमेंट है B one, B two and B three. तो रूल क्या है, ये ये इस तरह का रूल है कि ये जो एक सेट एक्स है उसके सारे के सारे element, every element of X को किसी ना किसी एलिमेंट से एसोसिएट करेगा वाई के। अब ज़रूरी नहीं है कि वाई के सारे एलिमेंट किसी ना किसी एक्स के एलिमेंट से एसोसिएटेड हों, ऐसा ज़रूरी नहीं है। बट फंक्शन का रूल ये है कि जो भी आप फंक्शन जिसका आप जिस भी सेट को उस फंक्शन का DOMAIN मान रहे हैं, उस DOMAIN के जितने भी एलिमेंट हैं वो किसी ना किसी एलिमेंट से एसोसिएट करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर अगर मैं प्रॉपर इसको लिख दूँ तो प्रॉपरली इसको लिखा जाएगा कि function, a function, a function is a rule, a function is a rule which associates, which, which associates each element of, each element of x which is domain, each element of x to a unique element of, to a unique element of y which is here codomain.
ठीक है, ये क्लियर हो गया कि फंक्शन क्या है। अब जितनी भी ये पॉसिबल वैल्यूज़ आती हैं हमारी y की, y को हम बोलते हैं f image, ठीक है, f image या image of x under function f। तो यहाँ पर जो आप b one B to, जैसे यहाँ पर ये बी वन है वो इमेज है किसका, ए वन का, ठीक है। जैसे मैंने ए टू का एसोसिएट कर दिया बी वन से, तो अगेन बी वन किसका इमेज है, ए टू का, और मैंने ए थ्री का एसोसिएट कर दिया बी थ्री से, तो बी थ्री इमेज है ए थ्री का, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने आपको बताया अगर बी वन मेरा इमेज है, बी वन मेरा इमेज है, तो ए वन को हम बोलते हैं प्री इमेज, प्री इमेज, ठीक है। यहाँ पर ए टू ए थ्री किसी न किसी के प्री इमेज है यहाँ पर, ये क्लियर है। जैसे हमारा बी थ्री भी इमेज है। तो ये जितना जो जो एफ इमेज जो मैं कह रहा हूँ यहाँ पर, जो इमेज है या एफ इमेज एक ही बात है, जो एफ इमेज है, जो जितने भी टोटल एफ इमेज अगर मैं उनका सेट ले लूँ, ठीक है, मैं उनका सेट बना दूँ, तो उसी सेट को हम बोलते हैं किसी भी फंक्शन का RANGE. हमें निकालना होता है कि कोई भी फंक्शन है, मैं इस तरह से डिफाइन करता हूँ उसका DOMAIN और को DOMAIN, फिर हमें ये क्वेश्चन दिया जाता है कि आपको ये बताना है कि इस फंक्शन का DOMAIN क्या है या उसका RANGE क्या है। तो RANGE हम क्या करेंगे, एफ एक्स जो भी पॉसिबल वैल्यूज़ आ रही है हमारे पास यहाँ पर, उन पॉसिबल वैल्यूज़ का जो सेट बनाएंगे वो होगा उसका RANGE. हमें ये ध्यान रखना है कि जो किसी भी फंक्शन का RANGE होता है वो सबसेट होता है उसके कोडोमेन का। क्या होता है, सबसेट होता है कोडोमेन का। देखिए अगर इस केस की बात करूं, इस केस में जो फंक्शन है वो कुछ इस तरह का है कि जो RANGE आ रही है आपकी वो कौन क्या क्या है, बी वन है और बी टू है, ठीक है। Possible values of possible images, यहाँ पर जो इमेज है सेट एक्स के एलिमेंट के, तो वहाँ पर यह है बी वन और बी टू, जो कि आप साफ साफ देख सकते हो सबसेट है किसका, सेट वाई का, which is codomain. ये एक कोडोमेन है और ये आपका जो सेट है ये आपका RANGE. तो ये बात भी यहाँ पर आपको क्लियर हो गई होगी। अब फंक्शन हमें आ, किस तरह से graph देता है, अब थोड़ा उसको डिस्कस कर लेते हैं। तो आप ये जानते हैं कि अगर दो फंक्शन के बीच में मैं रिलेशन बोलूं, जैसे मैंने बोला कि ए और बी के बीच में अगर मैं कोई रिलेशन निकालता हूँ तो वो रिलेशन मुझे एक तरह का ऑर्डर्ड पेयर का सेट देगा, ठीक है। ए बी, आप जानते हैं इस बात को, A B such that A belongs to set A and B belongs to set B and A is related to B by a relation. किसी भी रिलेशन से वो आ, जो है रिलेटेड होंगे, वही यहाँ पर हम उन्हीं के ऑर्डर्ड पेयर को लिखेंगे, ठीक है। अब हमने ये पढ़ा है कि function is a special kind of relation. Function is a special kind of relation. तो इसका मतलब यहाँ पर क्लियर है कि जो f है आपका वो किसका सबसेट होगा, रिलेशन R का सबसेट होता है f। तो इससे हमें फंक्शन का नेचर पता चलेगा कि जो फंक्शन है वो फंक्शन भी हमें कोई ना कोई ऑर्डर्ड पेयर देगा, ठीक है। और वो ऑर्डर्ड पेयर किस तरह का फॉर्म में होगा, x और एफ एक्स की फॉर्म में होगा, ठीक है। और जो x है वो आपका बिलोंग करेगा x से, एंड जो आपका y है वो बिलोंग करेगा कैपिटल Y से। अगर मैं फंक्शन को कुछ इस तरह से लिखता हूँ, यहाँ पर x इसका DOMAIN हो गया और y इसका कोडोमेन हो गया। ये क्लियर है। तो अब ऑर्डर्ड पेयर का हम करते क्या हैं, ऑर्डर्ड पेयर को हम क्या करते हैं, प्लॉट करते हैं। ये पॉइंट है, ये हमें एक पॉइंट को डिनोट करता है ऑर्डर्ड पेयर। तो उन सारे पॉइंट्स को जब हम डिनोट कर देंगे इस फंक्शन के अकॉर्डिंग, ठीक है। अगर आप ये देख लो आपका कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम है तो आपको कई सारे पॉइंट्स मिले। मान लीजिए एक पॉइंट मिला, दूसरा पॉइंट ये मिला, तीसरा पॉइंट ये मिला। आप क्या करोगे, इन पॉइंट्स को जोड़ते जाओगे, ठीक है। इन पॉइंट्स को जोड़ने के बाद आपको एक कर्व मिलेगा, ठीक है। उसी कर्व को हम बोलते हैं कि वो किसी फंक्शन का graph है। यहाँ पर ये वाई एक्सिस और यहाँ पर एक्स एक्सिस है। तो I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि किसी भी फंक्शन का graph क्या होता है। एग्जाम्पल के तौर पे देख लेते हैं। आ, मैं एक फंक्शन देता हूँ आपको और एक फंक्शन का सेट है। फंक्शन का सेट है one one two two three three and so on, इस तरह से, ठीक है। यहाँ पर आप नेगेटिव वैल्यूज़ में नहीं दे रहा हूँ, पॉजिटिव है थोड़ा बस समझने के लिए। यहाँ पर मुझे पॉइंट कौन कौन सा दिया, पॉइंट वन वन, फिर पॉइंट दूसरा two two, point three three, point four four. अगर मैं इसको कनेक्ट कर दूँ तो आपको दिख रहा है कि अगर मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, मैं लिख सकता हूँ y is equal to x। ये फंक्शन है एक, ठीक है, जिसका DOMAIN जो है हम रिस्ट्रिक्ट कर दे रहे हैं। चलिए खैर ये भी graph बताने के लिए मैं DOMAIN आगे डिस्कस करता हूँ तो सब कुछ आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो इस तरह से हम फंक्शन को प्लॉट करते हैं। ऑर्डर्ड पेयर है एक्चुअली, जो हमें फंक्शन है ना, फंक्शन ऑर्डर्ड पेयर का सेट है, तो ये ध्यान रखना है। कई चीज़ के बहुत सारे पर्सपेक्टिव होते हैं, तो इसका भी एक अलग पर्सपेक्टिव है। जो graph बनाना है तो उसके लिए हमें फंक्शन को कुछ अलग तरह से सोचना पड़ेगा, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं, कुछ तरह कुछ प्रॉब्लम्स हैं फंक्शन से रिलेटेड, जैसे किसी फंक्शन का DOMAIN कैसे फाइंड करें, को DOMAIN कैसे, उसका RANGE कैसे फाइंड करें, इन सब पर हम ध्यान देंगे। अच्छा, एक पॉइंट और रह गया है जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, वो ये है, हमने यहाँ पर ये सब डिस्कस किया था। तो एक फंक्शन हम लिखते हैं रियल Functions, रियल Functions, या इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं real valued function. Real valued function ये क्या होते हैं? ये वो फंक्शन होते हैं जिनका जो DOMAIN है या तो रियल नंबर होते हैं, उनका DOMAIN ही रियल नंबर है या रियल नंबर के सबसेट होते हैं, और उसी तरह से उसका जो कोडोमेन है या तो वो रियल नंबर का सेट होगा या उसका सबसेट होगा। तो ऐसे जो फंक्शन होते हैं जिनका DOMAIN और कोडोमेन जो है रियल नंबर हो या रियल नंबर के सबसेट हो, वैसे फंक्शन को हम रियल Functions कहते हैं या REAL VALUED FUNCTION कहते हैं। तो अपने थ्रू आउट this calculus के आप कोर्स में आप यही पढ़ेंगे, REAL VALUED FUNCTION ही आप पढ़ेंगे। तो और इससे रिलेटेड बहुत सारी बातें हैं जो भी आपको, जब मैं आपको प्रॉब्लम्स करवाऊंगा तब इसके बारे में थोड़ा आपको और पता चलेगा कि कहाँ पर यूज़ हो रहा है। वैसे आपको देखोगे आप पता नहीं चलेगा आपको, लेकिन है कुछ पॉइंट्स जहाँ पर प्रॉब्लम करते टाइम हमें ये समझ में आती है बातें। ठीक है, तो अब इसके कुछ प्रॉब्लम्स करते हैं कि किस तरह से किसी फंक्शन को इवेल्युएट किया जाता है और फिर उसका DOMAIN को DOMAIN किस तरह से हम निकाल सकते हैं। ठीक है, एक फंक्शन दिया गया है हमें, एक फंक्शन दिया गया है f x is equal to two x cube minus x. अब आप ये देखेंगे कि <clears throat> मान लीजिए कि मेरे को बोला गया कि एफ वन की वैल्यू निकालिए। वैसे आप सबको पता होगा, लेकिन मैं फिर भी एक बार टॉपिक को कंप्लीट करने के लिए मैं आपको ये बता रहा हूँ कि एफ वन की वैल्यू निकालो, इस फंक्शन की वन पर वैल्यू, इस फंक्शन की माइनस टू पर वैल्यू निकालिए, या आप इस फंक्शन का एट एक्स प्लस एच की वैल्यू निकालिए। ठीक है, तो सबसे पहले हम निकालते हैं f minus two. F one बहुत आसान है, आसान तो सारे ही हैं। यहाँ पर इसको निकालेंगे टू माइनस टू का क्यूब माइनस और माइनस टू, ये हो गया आपका माइनस माइनस एट, ये माइनस एट हो जाएगा, multiply by two minus sixteen plus two is equal to minus fourteen, ये वैल्यू आ गई। हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर, एफ एक्स लिखा हुआ है, एक्स के जगह हमने माइनस टू लिखा है, तो उसी तरह से यहाँ पर जितनी जगह एक्स होंगे उसके जगह हम माइनस टू को सब्सटीट्यूट कर देंगे। अगेन यहाँ पर हम निकालते हैं एफ एक्स प्लस एच, तो हमें क्या करना है, एक्स के जगह पर एक्स प्लस एच रख देना है, मतलब two x plus h cube minus x plus h, ये आ गया। अब आप देखोगे आ, हम कभी-कभी यूज़ करते हैं कि किसी भी फंक्शन में अगर हमें एवरेज चेंज निकालना है किसी इंटरवल पर, कि जैसे वो इंटरवल एच ही मान लेते हैं हम, ये इंटरवल है कि एच के चेंज होने पर, मतलब कि कोई फंक्शन एफ है, अगर उसमें हमने एच कोई नंबर है उस नंबर से चेंज किया तो फंक्शन में जो एवरेज चेंज है वो कितना आएगा। तो change rate, average change rate कैसे निकालते हैं, उसके लिए आप क्या करोगे, आप रखोगे f x plus h, minus करोगे आप इनिशियल वैल्यू जो थी उसकी, और उसको आप डिवाइड कर दोगे एच से जो उसका इंटरवल है, और इसको शायद हम डिवीज़न कोशेंट बोलते हैं, डिवीज़न कोशेंट। इसके बारे में बहुत ही अच्छे से डिस्कस किया है मैंने कैल उसमें डिफ्रेंसिएशन के वीडियो में। ओके सॉरी, इसको हम डिफरेंस को डिफरेंस कोशेंट बोलते हैं, not division, difference difference quotient. अब यहाँ पर एक ध्यान देने वाली बात कि एक तो फंक्शन मैंने यहाँ पर इस तरह से लिखा f x is equal to, एक मैंने यहाँ पर एक सिंगल फार्मूला यूज़ किया। कभी कभी ऐसा नहीं होता है, कभी कभी किसी फंक्शन के DOMAIN में ही कुछ इंटरवल बने होते हैं, ठीक है, और इंटर इन इंटरवल पर वो जो फंक्शन है वो अलग अलग तरीके से बिहेव करता है, मतलब अलग अलग फार्मूला से हमें उसको रिप्रेजेंट करना होता है। जो इस तरह के जो फंक्शन होते हैं हम उनको बोलते हैं piece wise defined function, piece wise defined functions. किस तरह से लिखते हैं हम इसको, एक एग्जांपल दे रहा हूँ मैं, लिखा है इसको एफ एक्स, ये हो जाएगा एक्स कॉस एक्स। ये फॉर्मूला हम तब यूज़ करेंगे जब x की वैल्यू जो है टू से कम होगी, ठीक है। और एक दूसरा फॉर्मूला दिया इसने, बहुत यूज़ होगा इसका, कंटिन्यूटी और लिमिट में भी इसका बहुत यूज़ हुआ है। यहाँ पर भी जैसे three x square minus one है, तो इस तरह के जो फंक्शन है ये वाला फॉर्मूला हम तब यूज़ करेंगे जब x की वैल्यू या तो टू से इक्वल हो या टू से बड़ी हो। अब इस तरह के पीस वाइज फंक्शन को भी का भी graph बनाया जाता है, इसलिए मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ उनका graph किस तरह से बनता है। उसके लिए एक सिंपल सा एग्जांपल ले लेते हैं। एक फंक्शन ले लेते हैं x square if x is greater than zero and minus x if x is less than zero, less than और इक्वल टू ज़ीरो कर लेते हैं। तो इसका जो graph बनेगा वो कुछ इस तरह का बनेगा। ये आपका ओरिजिन है, ये एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है। तो एक्स से जितनी भी बड़ी वैल्यूज़ होंगी उसके लिए आपका एक्स स्क्वायर का फंक्शन हम लेंगे, इस तरह का फंक्शन लेंगे। और जब एक्स की वैल्यू ज़ीरो के इक्वल होगी या नेगेटिव होगी, ज़ीरो से कम होगी, तब हम माइनस एक्स कुछ इस तरह का लेंगे, ठीक है। तो इस तरह से हम पीस वाइज फंक्शन को ड्रॉ करते हैं। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर बात की जाए एक्स स्क्वायर के लिए और पूछा जाए कि क्या एक्स स्क्वायर जो है आपका x is equal to zero पर डिफाइंड है, तो वो डिफाइंड नहीं है। बट यहाँ पर माइनस एक्स जो है वो x is equal to zero पर डिफाइंड है, तो इसलिए इस graph पर हम इस इस तरह का एक डॉट बना देते हैं जिससे क्लियर हो जाता है, ठीक है। तो अब कुछ एग्जांपल्स देखते हैं किस तरह से फंक्शन के DOMAIN और कोडोमेन हम निकालते हैं।
कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं। ये एग्जाम्पल है, एक पॉलिनोमियल फंक्शन है ये y is equal to x to the power four minus two x cube minus three. यहाँ पर क्लियर है जो इसका DOMAIN है वो भी रियल नंबर का सेट होगा, इसका जो DOMAIN है वो भी रियल नंबर का सेट होगा और जो इसका RANGE है वो भी रियल नंबर का सेट होगा। इस कंडीशन में आप ये कह सकते हो कि y का जो फंक्शन है उसका जो को DOMAIN है, ठीक है, y का जो को DOMAIN है और RANGE जो है वो इक्वल है इस केस में। अब एक एग्जांपल देखते हैं जहाँ पर हम REAL VALUED FUNCTION को समझेंगे। वो फंक्शन है हमारे पास f t is equal to square root of t square minus sixteen. Real valued function, real valued function मैंने शॉर्ट में लिखा है इसे। तो कोई भी रियल नंबर क्या होता है? रियल नंबर वो होते हैं जो कॉम्प्लेक्स नहीं होते, ठीक है। वैसे तो रियल नंबर भी कॉम्प्लेक्स नंबर होते हैं, बट uh, मैं अभी के लिए अगर कहूँ तो हम रियल नंबर और कॉम्प्लेक्स नंबर को अलग-अलग मानते हैं। तो कोई भी ऐसा नंबर जो कि हमें नहीं चाहिए कि कॉम्प्लेक्स हो, हमें ऐसा यहाँ पर जो REAL VALUED FUNCTION है तो इसका जो RANGE है या इसका जो DOMAIN है वो कॉम्प्लेक्स नंबर नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब <clears throat> कॉम्प्लेक्स नंबर नहीं होना चाहिए उसका मतलब कि स्क्वायर रूट में नेगेटिव नहीं आना चाहिए इस तरह से। तो स्क्वायर रूट में नेगेटिव नहीं आना चाहिए तो यहाँ पर टी स्क्वायर माइनस सिक्सटीन जो है should be greater than और इक्वल टू ज़ीरो। ये जो टी स्क्वायर माइनस सिक्सटीन है वो ज़ीरो के इक्वल या उससे बड़ा होना चाहिए। इसका मतलब कि टी स्क्वायर की वैल्यू जो है हमेशा सिक्सटीन से बड़ी होनी चाहिए। ऐसा तभी होगा या तो टी जो है फोर से बड़ा हो या फोर के इक्वल हो, या टी जो है माइनस फोर से छोटा हो या इक्वल हो, ठीक है। ये ध्यान रखना है, कुछ इस तरह की इनइक्वलिटी बन रही है। तो अगर आप इसको लिखें कुछ इस तरह से, इस फॉर्म में लिखा जाएगा ये टी जो है माइनस फोर से छोटा होना चाहिए और फोर से बड़ा होना चाहिए। तो आप देखोगे फोर माइनस फोर या फोर लो यहाँ पर तो कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है क्योंकि यहाँ पर स्क्वायर है और ये ज़ीरो हो जाएगा। इससे जितनी भी आप बड़ी वैल्यूज़ लेंगे और टी से जितनी माइनस फोर से जितनी छोटी वैल्यू लेंगे उसके लिए ये जो आपका स्क्वायर रूट के अंदर जो फॉर्मूला लिखा है वो हमेशा पॉजिटिव होगा। तो इस फंक्शन का जो DOMAIN है वो यही है। ये इस फंक्शन का क्या होगा, DOMAIN होगा।
ठीक है, और <clears throat> यहाँ पर RANGE क्या होगा, तो RANGE आप सोच लीजिए इसका क्या होना चाहिए, क्योंकि DOMAIN के लिए तो देख लिया, यहाँ पर DOMAIN के ऊपर रेस्ट्रिक्शन है और RANGE के ऊपर कुछ है या नहीं आप खुद सोच सकते हो, थोड़ा सा खुद भी दिमाग लगाओ और इसका RANGE क्या है वो बताओ। ठीक है, आ, अब हमें इसी क्वेश्चन में एक और पार्ट देखना है। अब इस क्वेश्चन में जो दूसरा पार्ट है वो ये कह रहा है कि हमें t की वो वैल्यूज़ बताइए जिसके लिए एफ टी की वैल्यू जो है थ्री है। तो हमें क्या करना है, एफ टी की वैल्यू थ्री है, हमें टी की वैल्यू बतानी है, तो यहाँ पर लिखेंगे three is equal to square root t square minus sixteen, both side square करेंगे, ये होगा आपका टी स्क्वायर माइनस सिक्सटीन, आगे t square is equal to twenty five plus the t की वैल्यू आएगी प्लस माइनस फाइव। तो अगर आप इस फंक्शन एफ टी में प्लस या प्लस फाइव या माइनस फाइव की वैल्यू पुट करते हैं तो आपको जो फंक्शन की वैल्यू मिलेगी वो थ्री मिलेगी।